अक्सर आपने सडकों पर ओवर्लोड वाहनों को जाते और पुलिस को कारवाई करते देखा होगा लेकिन ट्रेन में ओवर्लोडिंग थोड़ी चुंका देने वाली बात है 36 गड के राइगड में ऐसा ही एक मामला सामने आया जब ओवर्लोड माल गाड़ी रेल्वे स्टेशन पर शेट तोड़ती विन नजर आई इसके चलते माल गाड़ी में लगा पेट्रोलियम कोक प्लाटफोर्म पर जागिरा तेश शोर और धमाके के कारण इसके बाद करीब दो टन पेट्रोलियम कोक प्लाटफोर्म पर गिर पड़ा और यात्रियों में भगदर मच गई जानकारी अनुसा रेल्वे स्टेशन राइगड में उस वक्त एक बड़ा हाथसा होते होते टल गया जब कोईले के चूरे से ओवर लोड एक मालगाडी प्लाटफोर्म नंबर 3 से गुजरी तो वहें शेड को तोड़ती हुई क्रॉस कर गई उसके साथ ही मालगाडी में लोड कोईला प्लाटफोर्म से इधर उधर तेजी से भिखने लगा गनीमती की प्लाटफोर्म में मुझूद सैंकडो यातरियों की जान बजगे राइगर सेशन के प्रबंदक ने बताये कि स्माल गाड़ी में कोईला ज़ादा भरा हुआ था इस वज़े से प्लाटफोर्म का से डैमेज हो गया है जिसके आगे के कारवाई के लिए वरिष्ण दिकारियों से संपर्क किया जा रहा है साथी प्लाटफोर्म पर बिख्रे कोईले को हटवाया जा रहा है अब देखना ये होगा कि ओवरलोड गाड़ियों पर तो कारवाई के लिए मानकों का पालन नहीं करने वाले जिम्मेदारी पर क्या कारवाई होती है श्रमता से अधिक लोड होने पर पट्रियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह भी जांज का विश्य बना हुआ है रायपूर 36 गर से हिदेश मानिकपूरी की रिपोर्ट जे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज